Hello everyone, welcome back to anshu ka pakwan. आज मैं आप सभी के साथ नए तरीके से matar paneer ki sabji की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाने का मैं बिल्कुल ही नया तरीका शेयर करूँगी। अगर आप लोगों को आज की रेसिपी और मेरी मेहनत थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, 250 ग्राम paneer लेना है और paneer को क्यूब्स में कट करना है। पर एक बात का आपको ध्यान रखना होगा, इसे जब कट कीजिएगा paneer को तो ज़्यादा छोटे साइज़ में हमें paneer को नहीं कट करना है, मोटे-मोटे चंक्स ही रखने हैं। देखिए कुछ इस तरह से। ऐसा ना कि आप फैमिली में पुराने के लिए ज़्यादा छोटा साइज़ का कट कर दे दोस्तों, इससे अच्छा है कि आप थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में paneer ले लीजिएगा। अब इसे हमें एक बाउल में डालकर साइड में रख देना है। नेक्स्ट प्रोसेस करना है। एक पैन को मैं गैस पे रख ली हूँ गर्म होने के लिए और इसमें हमें एक चम्मच तेल डालना है। फिलहाल एक चम्मच ही डालिएगा और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा। इसमें कुछ साबुत खड़े मसाले जाएंगे। तो मैंने आधा चम्मच सहजीरा ले लिया है, पाँच से छः मैंने काली मिर्च और पाँच से छः मैंने लौंग और दो चार मैंने हरी इलायची और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है। फिर हमें इसमें एक सूखी लाल मिर्च डाल देनी है और लो फ्लेम पे इसे हमें भून लेना है। उसी स्टेज पे हमें यहाँ पे ले लेना है एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। इन सभी चीज़ों को भी हमें स्लो फ्लेम पे ही भूनना है। जैसे ही ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो इसी स्टेज पे हमें यहाँ पे ऑनियन को भी डालना है। तो ऑनियन को ज़्यादा बारीक चॉप करने की कोई आवश्यकता नहीं है, मोटे-मोटे चंक्स ही रखिएगा और इसे कट करके डालना है। और इसे भी मीडियम फ्लेम पे, फ्लेम को यहाँ पे मीडियम कर लीजिएगा, सॉफ्ट होने तक भून लीजिएगा। जैसे ही ये सभी चीज़ आपके सॉफ्ट हो जाएंगे ना तो गैस को ऑफ कर लीजिएगा और इसे एक प्लेट में रख दीजिएगा ठंडा होने। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर हमें इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। तो चलिए मैं इसे साइड में रख देती हूँ। नेक्स्ट प्रोसेस देखते हैं। तो paneer के जो चंक्स हमने कट किए थे ना क्यूब्स, उसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और थोड़ी सी मैं यहाँ पे नमक भी डाल ली हूँ। अब मैं यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल ले रही हूँ, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देना है। उसके बाद हमें यहाँ पे दो चम्मच बेसन डालना है। तो बेसन ज़्यादा मत डालिएगा, बस दो चम्मच डालिएगा और मेरे इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा matar paneer ki sabji. इसमें मैंने ग्राइंड किए हुए धनिया के पत्ते भी डाल दिए हैं। तो धनिया की जो चटनी बनती है ना उस तरह से बना लेनी है, बस उसमें नमक नहीं डालना है। उसमें से दो चम्मच हमें यहाँ पे डाल लेना है paneer में और अच्छी तरह से इसे टॉस कर देना है। अच्छे से इस मसालों को हमें इस paneer में कोट कर देना है। देखिए कुछ इस तरह से कोट हो जाएंगे। तो चलिए अब इसे फ्राई करने की बारी आती है। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, गैस पे एक पैन को रख लेना है गर्म होने के लिए। एक चम्मच आप यहाँ पे तेल डाल लीजिएगा और paneer के क्यूब्स को डालना है। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे हमें उलट पुलट करके इस paneer के क्यूब्स को अच्छी तरह से चारों साइड से फ्राई कर लेना है। तो मैं यहाँ पे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, बस थोड़ा सा सेलो फ्राई करेंगे और अच्छे से उलट पुलट करके इसे हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ज़्यादा क्रिस्प भी नहीं करना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये मटर पनीर की सब्ज़ी आपकी बनकर के तैयार होगी। अगर मेरे इस तरीके से बनाइएगा दोस्तों तो आपके यहाँ अगर कोई गेस्ट आएंगे और उन्हें जब ये पनीर की सब्ज़ी आप सर्व करेंगे ना, तो वो भी खाने के बाद तो ज़रूर इसकी रेसिपी आपसे पूछेंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को भी मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने में कंजूसी ज़रा भी मत कीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोग मेरी रेसिपी को कहाँ-कहाँ से देख रहे हैं। मैं बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली रेसिपीज़ अपने चैनल पे अपलोड करती हूँ दोस्तों, तो आप लोग भी इस रेसिपी को पूरा देखिएगा और बना करके आप आसान तरीके से घर में इंजॉय भी कर सकते हैं। चलिए, इस तरह से paneer जितने भी फ्राई हो गए हैं मैं इसे निकाल लेती हूँ। अब वही पैन मैंने लिया है, उसमें तेल बच रहे थे, एक चम्मच हमें यहाँ पे बटर ऐड कर देना है और अच्छी तरह से इसे गर्म कर लेना है। बटर को भी मेल्ट होने देना है। एक चम्मच मैं यहाँ पे नॉर्मल ज़ीरा डाल ली हूँ और उसके बाद जैसे ही ज़ीरा क्रैकल हो जाए तो हमें यहाँ पे ग्राइंड किए हुए प्याज को डाल लेना है। तो जो प्याज हमने भून करके लिया था ना, वो ठंडा हो गए थे, तो मैं इसमें एक से दो चम्मच पानी डालकर इसे ग्राइंड कर ली हूँ। अच्छी तरह से इसका पेस्ट बना लेना है। तो मैं यहाँ पे टमाटर का इस्तेमाल नहीं करूँगी इस सब्जी में। तो उसके बाद हमें यहाँ पे थोड़े से हल्दी के पाउडर और स्वाद अनुसार यहाँ पे नमक डालना है। एक चम्मच धनिया का पाउडर डाल लेना है, कोरिएंडर पाउडर। फ्लेम को मीडियम रखना है। इस दौरान हमें इस मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ी सी डाल ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सभी चीज़ों को मैं डाल ली हूँ। थोड़ा थोड़ा सा आपको पानी डालना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस मसाले को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। तो अब मैं यहाँ पे मटर को भी ऐड कर दूँगी। तो चलिए इसी स्टेज पे हमें मटर को ऐड कर देना है। मटर को मैंने बॉईल करके नहीं लिया है, आप चाहें तो मटर को उबाल करके भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मटर डालना है और अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करते हुए एक से दो चम्मच पानी और डाल देना है और उसके बाद हमें इसे कवर कर देना है। इसके साथ साथ मसाले भी भुन जाएंगे और मटर भी हमारे पक जाएंगे। तो चलिए फ्लेम को आप यहाँ पे मीडियम लो कीजिएगा और कवर करके तीन मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। बीच बीच में आप ढक्कन हटाकर इसे मिक्स भी कीजिएगा। तो देखिए कितना सुंदर मसाला हमारा भुन चुका है और मटर भी हमारे अच्छे से पक चुके हैं और इसमें से खुशबू तो गजब की आ रही है दोस्तों। तो मेरे इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर बना करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट आपकी मटर पनीर बनेगी। एक चम्मच कसूरी मेथी मैंने डाल दिया है, आप चाहें तो धनिया के पत्ते भी डाल सकते हैं। और उसके बाद हमें यहाँ पे paneer को भी डाल देना है। paneer को डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स मिक्स कर लेना है। देखिए फ्लेम को आप यहाँ पे मीडियम रखिएगा और यहाँ पे थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देना है। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल सकते हैं या फिर आप ड्राई भी इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए हमारी बहुत ही टेस्टी मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर के तैयार हो गई है। झटपट से ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को दोस्तों ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आज की रेसिपी पसंद आई होगी तो फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि वो लोग भी इस टेस्टी से मटर पनीर को घर में ही बना करके इंजॉय कर सकें और परिवार में सभी को खिला सकें। तो वीडियो को लाइक करने में कंजूसी नहीं कीजिएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।